असलाम अलेकुम होब आलफ यूर डूइंग वेल आज क्लास नमर 6 टिक टॉक मार्टिंग जो के एड्स अकाउंट की एक क्लास है इस क्लास में हम सीखने वाले हैं वाट इस ट्रैफिक कैंपेंज बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है ट्रैफिक कैंपेंज क्या होती है और विंडो कैसे आता है कोई मुश्किल नहीं है बिजन सेंटर में आने के बाद अगें मैं बता जिता हूं आपने अपने अपने एड्स मेनेजर पर क्लिक करना है देन आप इस विंडो पर मुव हो जाते हैं यहां पर आपको कैंपेंज मिलती है क्रेट कैंपेंज करें और दसकि क्या है और इस पाद में बात करें के पहले में हम बात करने थानी वाले हैं ट्रैफिक कैंपेंज का है send more people to destination on your website or app just traffic का काम यह है कि जो particular लोग आपकी product या आपके brand में interested हैं वो लोग आपकी landing page पर या आपकी app पर जाएंगे और उनको वहाँ पर अपना behavior शो करेंगे आपका आपकी traffic का जो behavior होगा वो हम pixel के थूँ connect कर लेंगे वो data हम collect कर लेंगे और उस data के थूँ हम next campaign से run करेंगे मैं again आपको समझा देता हूँ traffic means के randomly आपको नहीं पता के आपकी audience कौन सी है आपने just targeting की अपने knowledge के according आपने जो targeting की उस targeting के थूँ लोग आपके landing page पर गई या आपकी app पर गई mostly probably लोग यहाँ पर website पर ही लेकर जाते हैं तो आपकी 90% जो audience ही वो website पर गई उनने वहाँ पर कुछ activities की कुछ लोगों ने सिर्फ आपकी website को view किया view content किया और कुछ लोगों ने add to code किया कुछ लोगों ने product की description को read किया कुछ लोगों ने product पर buy it किया कुछ लोगों ने check out किया और कुछ लोगों ने purchase करके full payment complete की तो वहाँ पर different logo है different logo ने different activities की different devices से की different internet browser से की then you have collected a lot of data means कि आपको इतना जाड़ा data मिल गया है कि अब आप देख सकते हैं कि जिन लोगों ने add to code किया था आपने अपने pixel, standard pixel और events के थूँ आपने ये decision किया कि मैं जिन्होंने add to card किया मैं इनको अलग audience में रखता हूँ और जिन्होंने complete payment की उनको मैं अलग audience में रखता हूँ और जिन्होंने page content किया मैं उनको अलग audience में रखता हूँ traffic भेजने से ये फाइदा होता है they move to your website वो तब आपकी website पर है क्योंकि उनको interest और उन्होंने वो चीज़ भाइ करना था लेट मैं glasses को advertise कर रहा हूँ tiktok पर अब जो लोग computer यूज़ करते है laptop यूज़ करते है mobile phone यूज़ करते है obviously वो चीज़ भाइ करना चाहेंगे व्यू कॉंटेंट किया add to card के लेकिन buy ने किया जब उनके सामने prices आई तो कुछ लोग ऐसे थे जिनके पास पचीज सो अच्छा पैसा था और वो buy कर सकते तो उन्होंने buy कर लिया simply मैं उनको new target through new products का sell कर सकता हूँ वो कौनसा होगा इसके glasses wash करने का जो 100 रुपे में आता है तो अब क्या है जिन्होंने buy ने कि add to card किया मैं उनको एक निया add बनाऊँगा एक new video बनाऊँगा उसके तो उनको remarket कर सकता हूँ but I have a data traffic campaigns लाने का मीना कि आप अपना data एकठा कर लें और data एकठा करने के बाद लोगों को target कर सके तो traffic campaigns को ऐसे run करते है मिजीद मैं आपको थोड़ा सा और guide कर देता हूँ traffic campaigns के बारे में traffic campaigns अलग video बनाऊँगा जिसे मैं proper आपको बताऊँगा कि campaigns को कैसे run करते है traffic की campaigns run करेंगे then we go to website conveyance ठीक है data एकठा करने के बाद वहाँ पर चलेंगे तो traffic पर जैसे कि आप click करेंगे यहाँ पर continue करना है और continue करने के बाद अगर आप आप भी testing करें करें testing करें यहाँ पर आपको दो option मिलती है app and websites की तो आपने यहाँ पर website पर ही obviously बहुत से लोग website वाले हैं तो आपने website पर click करना है लेकिन मैं आपको यह कहूँगा कि आप यहाँ पर अपने नाम वगएरा change किया करें नाम को set किया करें जो भी आपने campaign करना हो इसके according यहाँ पर आपको automatic placement है बट automatic placement के इलावा आप इसको uncheck कर दें यह जो दो platforms हैं क्यूंकि हमने tik-tok पर advertise करना है हमारा जितना भी budget होगा वो tik-tok पर ही लगना चाहिए ठीक है कुछ चीज़ें मैं पीछे मिस कर चुका हूँ इसी वजह से क्यूंकि मैं इसमें आपको यह नहीं सिखाने वाला कि कैसे आपने target करना है जिस मैं आपको बता रहा हूँ कि traffic को कैसे भीजना है ठीक है और यहां पर आपको option मिलती है ACO ACO मीन के automatic creative optimize यहां पर मेंस कि आपके पास 5 या 7 या 4 जो है creative होती है 5 copywriting होती है यह थोड़ा सा expert level पर हो जाता है मैं आपको उस लेवर पर अभी नहीं लाना चाहता है ताकि यह कि आपके लिए confusion हो सेगे उसके बाद आपके पास custom targeting होती है और automatic targeting होती है Custom targeting means कि आप अपनी तरफ से लोगों को target करते है automatic means कि TikTok आपका target करते है हम इसको read भी कर सकते है manually set criteria for what kind of user you want to show your ad कि आपका ad कि इन लोगों को show हो वो आप खुछ select करें optimized targeting based on advertising objective and content and past campaigns ads ठीक है अब हम अब आते हैं डेमोग्राफिक्स डेमोग्राफिक्स में क्या होता है मैं एक चीज और बता दूँ यह account जो मेरे पास है जर्मिनी में और मैं इसको जर्मिन में advertise करने वाला हूँ और आपको show भी करूंगा हमारे results तो अच्छे यहां पर आप देख सकते है डेमोग्राफिक्स क्या होती है डेमोग्राफिक्स में क्या क्या चीज़ें आप select कर सकते हैं पहले तो आप यहां पर location select करेंगे जैसे कि हमारा जर्मनी है तो जर्मनी में further cities को select करना चाहूँगा मुझे city के traffic जाए depend on your product और किस टाइब का आपका business है और यहां से आप languages select कर सकते हैं और यह ages हैं अगर e-commerce कर रहे हैं तो 18 plus की age को ही रखें अगर foreign में काम कर रहे हैं और पाकिसान में भी कर रहे हैं तो 30-17 वाले जो बच्चे होते हैं वो order तो आपको कर देंगे अगर उनके पास payment हुए तो mostly chance ही होते हैं उनके पास payment means कि card वगएरा नहीं होता या पाकिसान में cash on delivery है तो वो मंगवा तो लेंगे लेकिन आपका नुकसान हो जाएगा 18 से onward ही आप select कर सकते हैं तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आप traffic के लिए भी campaigns में कर सकते हैं बट मैं आपको इस वीडियो में सिर्फ यही बताने वाला था कि traffic का क्या role होता है और ये जो तमाम चीज़ें मैं आपको detail के साथ one by one बताने वाला हूँ ताकि आपके knowledge में आपके इलम में इजाफ़ा हो से के चीज़ों के बारे में तो आज की वीडियो में हमने traffic के बारे में सीका नेक्स वीडियो में आपको video views के बारे में बताने वाला हूँ और जो देना ही video के साथ शुक्रिया